Hello everyone, welcome again to Fine Art Study. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे EMRS vacancies 2023 के बारे में। ठीक है, तो इनसे संबंधित जो है EMRS से संबंधित एक न्यूज़ कल से बहुत ज़्यादा चर्चा में है। तो वो न्यूज़ क्या है, ठीक है, पूरा मामला क्या है, तो ये सब आज के इस वीडियो में हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, बहुत से लोगों को डाउट है कि क्या है, ये सच है, फेक है, क्या है। तो देखिए, सबसे पहले तो जो है इससे संबंधित जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर कोई भी अभी तक नोटिफिकेशन नहीं है, इस तरह की न्यूज़ वहाँ पर ऑफिशियली नहीं, ऑफिशियली नहीं है। ठीक है, तो मामला ये है कि ये जो वैकेंसीज़ हैं इनका इस बार बजट में जो है चर्चा हुई है। वहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट को ये जो आदिवासी मंत्रालय है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन है, वहाँ पर उन, उनके द्वारा ही ये वैकेंसी कंडक्ट करवाई जाएंगी। ठीक है, तो देहरादून में दो शिक्षक हैं जो कि कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पर हैं। EMRS में आप जानते हैं कि सभी अभी तक जो टीचर्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट बेस, बेस पर ही लगे हुए हैं। तो टीजीटी पीजीटी के टीचर्स हैं, उन्होंने जो है हाई कोर्ट में याचिका दायर की, याचिका जो है वो, वो दायर की है। ठीक है, तो उनका कहना है कि ये जो वैकेंसी है ये सेंट्रल गवर्नमेंट को ना देकर जो प्रदेश गवर्नमेंट है इनकी, मतलब जो इनकी स्टेट गवर्नमेंट है उनको दी जाए और इनका जो मंत्रालय, इनका जो, जो भी सिलेक्शन प्रोसेस है वो उनके द्वारा ही कराई जाए, ना कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। ठीक है, क्योंकि ये आदिवासी से संबंधित है इसलिए ये प्रदेश के पास ही रहें तो अच्छा है। तो ये पूरा मामला है। तो आ, उनकी याचिका के बाद से जो है आ, इन वैकेंसीज़ पर अभी स्टे लगा दिया गया है। तो सत्रह अक्टूबर सत्रह अक्टूबर को जो है आप इस मामले की सुनवाई है। ठीक है, डेट दी गई है कोर्ट की तरफ से, सत्रह अक्टूबर को इसका जो है फैसला दिया जाएगा, क्या होता है। और अब बहुत से बच्चों के मन में डर है कि पहली बार तो वैकेंसी आई है, क्या होगा, वैकेंसी कैंसिल होंगी या फिर पेपर होगा नहीं होगा, क्या होगा। ठीक है, तो सबसे पहली बात तो ये है कि देखिए ये सेंट्रल गवर्नमेंट की है, पहले से ये जो मिनिस्ट्री है ये सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत आती है, तो कैंसिल होने का कोई सवाल ही नहीं है। ठीक है, और दो लोगों की उससे कुछ भी नहीं होगा, वो सिर्फ अपने जो फ़ायदा है वो लोग अपने फ़ायदे के लिए ये बोल रहे हैं कि अगर कोई जो है परमानेंट जो परमानेंट वाले बंदे हैं वो वहाँ पर जो टीचर्स हैं वो जाएंगे तो उनकी जो सीट है वो उन्हें खाली करनी ही पड़ेगी। तो वो सिर्फ अपनी फ़ायदे के लिए जो है ये सब कर रहे हैं। बाकी इतनी बड़ी संख्या में वैकेंसी है, सेंट्रल गवर्नमेंट की है, तो कैंसिल होना 99% मुश्किल है। ठीक है, बाकी सत्रह अक्टूबर को इसका जो है फैसला आ जाएगा। तब तक के लिए आप ये ना सोचें कि कैंसिल हो गई है, वैकेंसी आएंगी नहीं, पेपर नहीं होगा। आप अपनी जो तैयारी है वो कंटिन्यू रखें, बिल्कुल भी जो है ड्रॉप मत दीजिएगा, बिल्कुल भी गैप मत दीजिएगा। जिस फ्लो में आप चल रहे हैं, जैसे भी आपकी तैयारी चल रही है, बिल्कुल कंटिन्यू रखिए। आप यही सोचकर अपनी जो तैयारी है वो कंटिन्यू रखें कि एग्ज़ाम होगा और नवंबर दिसंबर तक आपका एग्ज़ाम होगा, ये सोचकर आप अपनी जो तैयारी है वो कंटिन्यू रखिएगा। ठीक है, बाकी सत्रह तारीख को देखते हैं, या फिर इससे रिलेटेड जो है कुछ ऑफिशियल अगर नोटिफिकेशन आता है, कुछ जो है न्यूज़ आती है, तो वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। Thank you.